Hello, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बाइनेंस में आप बैंक अकाउंट कैसे चेंज करेंगे। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप trading सीखना चाहते हैं तो आप हमारा ये व्हाट्सअप चैनल फॉलो कर सकते हैं, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। और अगर आप बाइनेंस में हमारी दी हुई लिंक से अपना अकाउंट ओपन करेंगे तो आपको आठ हज़ार रुपये का बोनस मिलेगा। तो लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, हमारी लिंक से आप ज़रूर से अकाउंट ओपन करिएगा। बैंक अकाउंट चेंज करने के लिए आपको ऊपर टॉप पे लेफ्ट साइड में जो आपको हम शो टच कर रहे हैं, आपको अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करना होगा। Then आपको इस टाइप का इंटरफेस शो करेगा। Then हम क्लिक करेंगे अपनी प्रोफाइल पे, ओके सॉरी सेटिंग्स पे हम क्लिक करेंगे यहाँ पे। Then आपको इस टाइप का इंटरफेस शो करेगा। पेमेंट में आपको पेमेंट मेथड पे क्लिक करना है। पेमेंट मेथड पे क्लिक करने के बाद P to P payment method होगा आप लोगों का, तो आप इस पर क्लिक करिएगा। फिर कैश पेमेंट मेथड होगा तो वो भी आप लोग यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं, ठीक है। कैश सेटिंग का आपको चेंजेस करना होगा तो वो भी आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। फिलहाल हमारा कोई भी सेटअप नहीं है तो हम P to P payment methods पे हम क्लिक करेंगे। अब देखिए ऑलरेडी तो ऐसा हमारा ऐड नहीं है, बट आपका अगर ऐड भी होगा तो आप add a new payment method आपको शो करेगा, आप इस पर क्लिक करिए। और कौन सा पेमेंट मेथड आपको ऐड करना है, लाइक I am P S आप ऐड कर सकते हैं, पेटीएम, यू पी आई या फिर बैंक ट्रांसफ़र करना है तो वो आप कर सकते हैं। लाइक जैसे कि हमें अगर यू पी आई ऐड करना है तो आप यू पी आई लगा सकते हैं यहाँ पे। बैंक अकाउंट चेंज करना है हमें तो बैंक ऐड बैंक ट्रांसफ़र पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ से आप लोग अपना बैंक अकाउंट का नंबर देखिए, जो आपका अकाउंट होल्डर नेम रहता है वो डिफ़ॉल्ट रहता है, आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं रहती, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पे सिर्फ अपना ही बैंक ऐड कर सकते हैं। तो अकाउंट नंबर हमने डाल लिया यहाँ पे। Then I F S C code हम यहाँ पे डाल लेंगे अपने बैंक का। पासबुक में आपको सब इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अकाउंट टाइम पे आपका सेविंग अकाउंट है, फिर करंट अकाउंट है, वो आप लोग देख लीजिएगा। बैंक नेम आप लोग को डाल लेना होगा और अकाउंट ओपनिंग ब्रांच, आपकी ब्रांच कौन सी वो आप लोग डाल के कंफर्म करना है आपको। Then आप इस तरीके से बैंक अकाउंट चेंज कर लेंगे बाइनेंस में, ठीक है। सो टॉपिक is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।